नमस्कार मित्रो और वेलकम टू टोड़ेज एपिसोड ओफ इंदोट हमारा चंदरयान 3 के सक्सेस का एक्स्टेंशन होने वाला है आज का ये वीडियो चंदरयान 3 के लैंडिंग पे बहुत सारे एरोस्पेस इंडस्ट्री के स्टॉक में अच्छा बाइंग देखने को मिला यहाँ चंदरयान हुआ लैंड और वहाँ ये स्टॉक सो जैसे रॉकेट हो गए एकदम तो यू ही मैं इस रो को सर्विस प्रोवाइड करने वाली कंपनी देख रहा था जो कि आपके मेरे जैसे आम आदमी याने मैंगो पीपल को अफोरडिबल हो और टेकनिकली एंड फंडामेंटली भी स्टॉंग हो तो ऐसा ही है आज का ये स्टॉक आवेंटल लिमिटेड कंपनी के प्रोड़क्ट्स चार वर्टिकल्स में डिवाइड़ है सैटलाइट कम्यूनिकेशन यानि वो कम्यूनिकेशन सिस्टम्स जिसमें सैटलाइट का यूज होता है High Frequency Communication वो होती है जिनकी रेच 3 या 30 MHz के बीच में होती है Electronic Warfare वो है जिसमें अलग-अलग Systems यूज की जाती है Anime की Frequencies या Softwares दिस्टरब करने के लिए और Radar को हम सब जानते ही है क्या है Company की Customer Lease देखे तो इसमें ISRO, BRDO, Indian Railways और Defense Ministry जैसे बड़े बड़े नामशा मिला है चार्ट्स पर चर्चा करने लायक तो इस टॉक में बहुत कुछ है इस Company का Daily Chart में ने चंदरयान 3 के Landing के बाद देखा था और मैं तो भाई दंग का दंग रह गया 2022 से ये Company ने 200% Returns दिये है अपने Investors को और पिछले 15 दिनों की अगर बात करें तो अदमस 50% Returns मिला है भाई साब मेरा एक Simple Suggestion ये है कि जो लोग Short Term Gains के लिए ये देख रहा है उन्हें अभी Entry नहीं लेनी चाहिए because it is a little late to get an entry into the stock बट अगर अगले कुछ दिनों में एक Consolidation मिलता है और उससे एक Breakout मिलता है तो आप थोड़ी छोटी सी Position लेनी की सोच सकते हो But do you know something? इस Company के चार्च से जादा इस Company के Financials ने मुझे जादा इंप्रेस किया है Since 2019, Company के Revenue और Net Profits में एक Steady Rise दिख रहा है which is a very good sign to look for in a company Recent Financial Years की ही अगर figures देखने हो So there has been a 45% increase in the revenue from 106 crores to 154 crores And the best part is that the Net Profit has also grown by 57% from 19 crores to 30 crores But Company में डेट भी बड़ा है जो कि usually Asset Acquisition के लिए हो सकता है Short Term Debt 117% से बड़ा है जबकि inventory 174% से बड़ी है इससे हम ये कह सकते है कि Because of the increasing demand The Company had to procure inventory For which they had to get short term loans But viewers, कोई भी investment decision लेने से पहले आपका खुद का analysis जरूर कीजिए या professional help लीजिए ऐसे और भी interesting stocks के लिए हम से जुड़े रहे And like और subscribe करना ना भूलियेगा This was it for today Goodbye and Sayonara I'm gonna go झाल